दोस्तों, दुनिया की चौथी सबसे बड़ी IT company ने अब एक्स के ऊपर से अपनी एडवर्टाइजमेंट हटा दी है, जिसका नाम है IBM। इन्होंने एडवर्टाइजमेंट इसलिए हटा दी क्योंकि नेजीज कंटेंट के आसपास में ही इनकी एडवर्टाइजमेंट चला दी थी, जिसके बाद में इनको इतना गुस्सा आया क्योंकि भैया अमेरिका के अंदर या फिर कई कंट्रीज़ के अंदर नेजीज सपोर्टर नहीं है, बहुत लोग हेट करते हैं नेजीज से, जिसकी वजह से ये नहीं चाहते क्या कोई भी नहीं चाहता कि नेजीज के आसपास में भी उनका एडवर्टाइजमेंट आए या फिर उनकी कोई चीज़ आए जिससे कि मतलब नेगेटिव पब्लिसिटी मिल जाए या नेगेटिव इम्पैक्ट पहुंच जाए उस कंपनी की रेपुटेशन के ऊपर, जिसके बाद में इन्होंने फैसला लिया कि एक्स के ऊपर हमारी एक भी एडवर्टाइजमेंट चलेगी ही नहीं। दोस्तों, अब तक ऐसा होता था कि अक्सर लोग हमारे को कंप्लेंट कर रहे होते थे कि भैया फ्लिपकार्ट ने हमें ये कुछ गलत चीज़ भेज दी है, वो गलत चीज़ भेज दी है, लेकिन अब फ्लिपकार्ट कंप्लेंट कर रहा है कि भैया इक्कीस लाख की चोरी करके हमारे ही एम्प्लॉय भग गए। दरअसल क्या हुआ कि इनके तीन एक्स एम्प्लॉय थे जिनका नाम था सुमित, अनिल टाइगर और संदीप, उनको फायर्ड कर दिया इन्होंने। और इसके बाद में इनके अंदर क्या आई कि भाई अब हम यहाँ पे चोरी करेंगे, डकैती करेंगे, और पूरे 21 लाख की डकैती करके भाग गए। सोनीपत का ऑफिस है फ्लिपकार्ट का, वहाँ से इनको पता था कि भैया सेल चल रही है तो कैश का फ्लो अच्छा खासा हो रखा है यहाँ पे, तो यहाँ पर धावा मारते हैं और ये सारा का सारा कैश उड़ा लेते हैं। और ये लेके आए थे टॉय गन, मतलब बच्चों वाली पिस्तौल से इन्होंने ये पूरी पूरी चोरी कर डाली और उसके बाद में भाग गए। हालांकि पुलिस ने बाद में इनको पकड़ लिया और पैसा भी रिकवर किया है कुछ तो, बाकी का तो इन्होंने मतलब मौज मस्ती में भी उड़ाया थोड़ा बहुत, लेकिन छः साढ़े छः लाख रुपए भी रिकवर किए हैं, बाकी कहीं और होंगे क्योंकि तीन बंदे हैं ना, तो तीनों में बटा होगा हिस्सा, तो मतलब एक का मिल गया होगा बेचारे का, बाकी दो का रहता होगा। दोस्तों, एयर टैक्सी एक फ्यूचर है जो कि अब ज़्यादा दूर नहीं है हमसे, क्योंकि बड़ी बड़ी कंट्रीज़ इसको अप्लाई कर रही हैं अपनी बड़ी बड़ी सिटीज़ के अंदर, चाहे चाइना की बात कर लो या फिर इंग्लैंड के लंदन की बात कर लो, दिल्ली की बात कर लो, दुबई की बात कर लो, और यहीं पर न्यूयॉर्क के अंदर भी उसके ऊपर ही, सिटी के ऊपर ही इलेक्ट्रिक टैक्सी की पहली फ़्लाइट का टेस्ट हो भी चुका है और इसी के ऊपर काम किया जाएगा। इसके अंदर एक पायलट होगा, चार पैसेंजर होंगे और ये 160 किलोमीटर तक उड़ सकता है सिर्फ एक सिंगल चार्ज के अंदर, और इसकी शुरुआत 2025 में ही कर दी जाएगी न्यूयॉर्क के अंदर। फिलहाल के लिए ट्रायल बड़े ज़बरदस्त तरीके से चल रहे हैं और दिल्ली के अंदर भी आपको 2026 तक इसी तरीके की एयर टैक्सी देखने को मिल सकती है। अब यहीं पर दोस्तों दिल्ली की बात हो रही है और एयर टैक्सी की बात हो रही है, तो ये एयर टैक्सी उड़ेगी कैसे? क्योंकि दिल्ली का अगर आप एनवायरनमेंट देखोगे इस वक्त में तो आपको सामने वाली बिल्डिंग नज़र नहीं आएगी, इतना ज़्यादा पोल्यूशन यहाँ पे फैल रखा है। और दिल्ली को दुनिया की सबसे पोल्यूटेड कैपिटल भी कहा जा रहा है इस वक्त में, कहा जा रहा है क्या मतलब है इस वक्त में, क्योंकि आप यहाँ पे पोल्यूशन देखोगे तो बहुत ज़्यादा, जो भी लोग यहाँ पे रहते हैं वो डेली देखते हैं कि भैया आसमान नहीं दिखता है, सिर्फ पोल्यूशन दिखता है हवाओं में। तो इसका कारण बताया जा रहा है अभी काफ़ी कम हवा चल रही है, मतलब तेज़ हवा नहीं है, जिसकी वजह से पोल्यूशन इधर से उधर जा सके। और ऊपर से जो बात पहले कहती थी दिल्ली गवर्नमेंट, आज पता नहीं क्यों नहीं कह पा रही है कि पंजाब हरियाणा के अंदर पराली जलाई जाती है जिसकी वजह से ये पोल्यूशन हो रहा है।
वो आज नहीं कही जा रही है बात, जो कि 25 परसेंट भागीदार है इस दिल्ली के पोल्यूशन के अंदर और 35 परसेंट भागीदारी मिलती है पावर प्लांट से और इसी के साथ साथ रिफाइनरीज से, व्हीकल से जो कि ट्रैफिक चलता है उनके पोल्यूशन से मिला मिलू के ये पोल्यूशन इतना ज़्यादा हो रखा है जो कि स्मॉग दिल्ली के अंदर फैल रखा है। और ये मैं नहीं, आईआईटी कानपुर के रिसर्चर्स ने ही बताया है कि ये सारा जो स्मॉग फैल रखा है दिल्ली के अंदर, इसके कई छोटे छोटे कारण हैं, जिसमें से जो दो मेजर कारण है वो मैंने आपको बता दिए हैं। एक पराली जलाना, पावर प्लांट, रिफाइनरी और व्हीकल्स का पोल्यूशन। दोस्तों इंडिया के मून का सबसे सक्सेसफुल मिशन चंद्रयान थ्री, उसकी जो रॉकेट की बॉडी है वो अर्थ पे अब री एंट्री कर रही है। वो धीरे धीरे अर्थ के अंदर घुसेगी और कहाँ पे गिरेगी वो ऐसा है कि अभी पैसिफिक सी का बताया जा रहा है कि शायद वहाँ पर गिरेगी री एंट्री करते वक्त में, लेकिन जब गिरेगी तब एग्जैक्टली बताया जाएगा कि भैया किस जगह पर गिरी है। दोस्तों अगर चाइना की बात की जाए तो आपको पता होगा वहाँ पे मतलब कोई ऐसा जानवर नहीं है जिसका वो मीट नहीं खाते होंगे, वो सब जानवरों का मीट खा लेते हैं, बंदर, कुत्ता, बिल्ली, सब सबका मीट खा सकते हैं। अब साउथ कोरिया के अंदर भी ऐसा है कि वो डॉग का मीट खाते नहीं हैं, लेकिन फिर भी वहाँ पर डॉग्स का मीट तैयार किया जाता है। वहाँ पे करीबन 16 परसेंट ऐसे लोग हैं जो कि डॉग्स का मीट खाते हैं, लेकिन 84 परसेंट साउथ कोरिया की पीपल ऐसे हैं जो कि कभी खाया ही नहीं उन्होंने डॉग का मीट, ना उन्हें पसंद है। तो जिसकी वजह से वहाँ पर एनिमल एक्टिविस्ट और रूलिंग पार्टी ये चाहती है कि ये पूरी तरीके से बैन कर दिया जाए कि डॉग्स को नहीं मारा जाएगा मीट के लिए। तो वो वहाँ पर कुछ इस तरीके का बिल तैयार कर रहे हैं जिससे कि आने वाले वक्त में साउथ कोरिया के अंदर डॉग मीट बैन हो जाएगा, जिसकी वजह से कुत्तों को नहीं मारा जाएगा। दोस्तों एक बोट के अंदर 250 रोहिंग्यास, जो कि एक वुडन बोट होगी, वो इंडोनेशिया की तरफ चले थे और इंडोनेशिया पहुंचने के बाद में वहां के लोकल्स इतना ज़्यादा गुस्सा आ गए, किसी को भी लैंड नहीं करने दिया और सबको जो भी एक आधा कूदा होगा समुद्र के अंदर उसको वापस बोट में चढ़ा दिया कि यहाँ कोई भी लैंड नहीं करेगा और वापस भेज दिया उनको, जो कि कितने ही हफ्तों पहले चले होंगे किसी देश से, मतलब जिस भी देश में होंगे इस वक्त में, शायद बांग्लादेश के अंदर से निकले हों, शायद म्यांमार से निकले हों या किसी और कंट्री से निकले हों, वो वहाँ से ट्रैवल करते हुए किसी तरीके से इंडोनेशिया में जगह पाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इंडोनेशियन लोगों ने उसे वहीं से भगा दिया कि भागो यहाँ से, और जो भी एक आध लैंड कर गया था उसे वापस बोट में चढ़ाया कि ना तुम निकलो, समुद्र के अंदर जाओ, कुछ भी करो, हमें नहीं पता, यहाँ लैंड नहीं हो सकते। जिसके बाद में एक और लंबा सफ़र वो पता नहीं किस तरीके से तय करे होंगे, क्योंकि बोट में पेट्रोल भी चाहिए होता है और इतना लंबा सफ़र दोबारा से, I think at least उनको लैंड करके खाना पीना खिला के पेट्रोल दे के वापस भेजते तो भी ठीक लगता।